This is CA Yashoda Sharma from My Future Academy. Consumer equilibrium in two commodities आज हम देखेंगे। Consumer equilibrium in two commodities में क्या है कि कंज्यूमर कब मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे आएगा जब वो दो कमोडिटीज़ परचेज कर रहा है। मतलब सपोज uh, अगर कमोडिटी एक्स है और कमोडिटी वाई है, राइट, दो कमोडिटी उसे परचेज करनी है, एक्स और वाई हम अज्यूम करते हैं, तो हमें ये फाइंड आउट करना है कि एक्स की कितनी यूनिट्स वो परचेज करेगा और वाई की कितनी यूनिट्स परचेज करेगा जब वो सेटिस-, मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे आएगा। सिंगल कमोडिटी में हमने ये देखा था कि एक ही कमोडिटी थी एक्स और हम ये फाइंड आउट कर रहे थे कि वो एक्स की कितनी कमोडिटी परचेज करेगा। जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में देखा कि थ्री कमोडिटी परचेज करता है तब वो मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे आएगा, राइट। और यहाँ पर हम देखेंगे कि एक्स और वाई दो कमोडिटी है, तो यहाँ पर एक्स की कितनी यूनिट्स परचेज करेगा और वाई की कितनी यूनिट्स परचेज करेगा विथ द गिवन इनकम, तो वो मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे आएगा, right. So consumer will be at equilibrium when the ratio of MU of two commodity and the respective prices are equal. यहाँ पे इनके अकॉर्डिंग कि कंज्यूमर तब इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम पे होगा, मतलब कंज्यूमर तब मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे होगा जब ratio of MU and their prices are equal. मतलब दोनों कमोडिटी के एमयू एंड प्राइस का रेशियो जब इक्वल होगा तब उस कंडीशन पे, उस सिचुएशन पे एक कस्टमर मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे होगा। ये सिंपल वे में ये क्या बोलना चाह रहे हैं, ratio of MU and price, ये रहा कमोडिटी एक्स, सपोज हम अज्यूम करें commodity X and commodity Y, तो ratio of MU and price, तो MU upon price, ratio मतलब divide, MU upon price किसके इक्वल होना चाहिए, दूसरी कमोडिटी के एमयू एंड प्राइस। तो ये जब सिचुएशन होगी जहाँ पर ratio of MU and price will be equal to the ratio of MU and price of other commodity, उस सिचुएशन पे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पे होगा। ये एम यू एम क्या है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी, मतलब ये दोनों तो इक्वल होने चाहिए, लेकिन ये हमारे मनी, मतलब मेरे को उसे कितना सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। जैसे कि हमने देखा था कि मैं, अ, आइसक्रीम परचेज कर रही हूँ, टेन रुपीज़ की आइसक्रीम परचेज कर रही हूँ, टेन पे मेरे को ट्वेंटी रुपीज़ का सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, राइट। तो यहाँ पर एम यू क्या है, मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी ज़्यादा है, और जब मेरा टेन और टेन इक्वल होगा, ये मेरी कमोडिटी की प्राइस है और ये मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ मनी है, तब ये दोनों इक्वल होगा, तब मैं मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे होंगी। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि इन दोनों का ratio M U of X upon price equals to M U of Y upon price of Y should be equal to marginal utility of money. तो ये तीनों आपस में जब इक्वल होंगे उस सिचुएशन पे हमारा जो कंज्यूमर है वो इक्विलिब्रियम पे होगा। यहाँ पे मैंने बताया भी है M U of X upon price, ratio of M U and price of commodity X, ratio of M U and price of commodity Y, और ये जो हमारा एम यू एम है वो यूटिलिटी ऑफ मनी है, राइट। तो यहाँ पर हमारी ये दो चीज़ें हो गई। थर्ड कंडीशन, तो यहाँ पे दो कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। Ratio of M U to the price is same in both the cases. जो हमने यहाँ पर पढ़ा वो ही इन्होंने हमें कंडीशन में भी दे दिया कि जो प्राइस और एम यू का रेशियो है वो सेम होना चाहिए। ये फर्स्ट कंडीशन है इक्विलिब्रियम के लिए। सेकंड कंडीशन है M U falls as consumption increases. उस स्टेज के बाद हमारा एम यू फॉल होना चाहिए। ये दोनों कंडीशन जब सेटिस्फाई होगी तब हमारा ये कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पे होगा। और क्लियरली समझ आएगा एक एग्जाम्पल लेकर। यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। यूनिट्स है हमारे पास one two three four five, M U of X दिया है, एम यू ऑफ एक्स अलग है, एम यू ऑफ वाई देखो अलग है। एम यू ऑफ एक्स है twenty fourteen twelve seven five, M U of Y is sixteen twelve eight five three. हमें और गिवन इन्फॉर्मेशन दी है कि हमारे पास इनकम, जो हमारे पास मनी है वो सिर्फ फाइव रुपीज़ है। प्राइस ऑफ एक्स है वन, प्राइस ऑफ वाई है वन, यानी यहाँ पर हम जो एक और कॉलम बनाते हैं वो यहाँ पर क्या है वन वन वन, यहाँ पे मैं लिख नहीं पा रही, लेकिन यहाँ पे जो एक और कॉलम बनता है प्राइस का, हम इस तरीके से लिख देते हैं, वो है वन। मतलब कि वन यूनिट परचेज करेंगे तो भी वन रुपीज़ लगेंगे, टू यूनिट परचेज करेंगे तो दोनों यूनिट के one plus one two rupees लगेंगे, राइट। सो यहाँ पर हमें प्राइस दोनों का सेम दिया है, एक्स का है वन रुपीज़, वाई का भी है वन रुपीज़। अब हमें कौन से सिचुएशन पे आना है जहाँ पर मेरा कंज्यूमर सेटिस मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे हो विद द फाइव रुपीज़। पहले हम लॉजिकली देखते हैं, फिर हम इनके मेथड के अकॉर्डिंग देखेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास फाइव रुपीज़ है। यहाँ पर अगर मैं देखा जाए तो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम, सबसे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन किस में मिल रहा है, एम यू ऑफ एक्स। तो फर्स्ट रुपीज़ मेरे पास पाँच रुपये है, उसमें से पहला रुपीज़ मैं एक यूनिट लूँगी एक्स की, ये मैंने ले लिया। अब नेक्स्ट मेरे को सेटिस्फैक्शन ज़्यादा कहाँ मिल रहा है, M U of Y sixteen का सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। तो नेक्स्ट कमोडिटी मैं परचेज करूँगी वाई की, ये मैंने नेक्स्ट परचेज किया वाई। फिर मेरे को फोर्टीन का मिल रहा है एम यू ऑफ एक्स में फोर्टीन, तो मैं नेक्स्ट परचेज करूँगी एक्स, फिर मैं परचेज करूँगी वाई, फिर मैं परचेज करूँगी एक्स।
इस तरीके से मैंने मेरे फाइव रुपीज़ स्पेंड कर दिए। किस तरीके से? जैसे जैसे मेरा एम यू जहाँ जहाँ पे ज़्यादा है मैं वो कमोडिटी परचेज करती जाऊँगी, राइट। सो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो three units of X purchase किए और four two units of Y purchase किए, राइट। तो मेरे पास टोटल कितने यूनिट्स हो गए? फाइव यूनिट्स। और मेरे पास पैसे भी कितने हैं? फाइव। तो मैंने इस तरीके से मेरे मनी को स्पेंड किया जहाँ पर मेरा सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम आया, राइट। इनके अकॉर्डिंग अगर हम इनकी कंडीशन को देखें तो यहाँ पर इनकी कंडीशन क्या है? कंडीशन वन, हमें एग्जाम में इतना लॉन्ग प्रोसीजर करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इनकी कंडीशन के अकॉर्डिंग हमारा जो कैलकुलेशन है वो बहुत ही शॉर्ट हो जाएगा। First condition, M U of last rupee spent on each commodity is same. ये कंडीशन है कि हम जो लास्ट रुपी स्पेंड कर रहे हैं उससे दोनों का एम यू सेम आना चाहिए। तो सिंपली हम देखेंगे कि एक्स में और वाई में सेम नंबर कहाँ पे है, सेम यूटिलिटी किसको मिल रही है, यहाँ पर ट्वेल्व है और यहाँ पर भी ट्वेल्व है। तो सेम मार्जिनल यूटिलिटी मुझे कब मिलेगी? जब मैं three units of X purchase करूँगी और टू यूनिट्स ऑफ वाई। हमें ये वाली कंडीशन ध्यान रखनी है। जब मैं three units of X purchase करूँगी और टू यूनिट्स ऑफ वाई, वहाँ पर मेरे जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो सेम है। सेकेंड कंडीशन है कि M U must fall after, M U must fall as consumption increases. तो वो कंडीशन भी यहाँ पे देखते हैं। इस ट्वेल्व के बाद क्या एम यू डिक्रीज हो रहा है? यस, एम यू फॉल हो रहा है। यहाँ पर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। क्या यहाँ पर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है? यस, ट्वेल्व के बाद एट हो रहा है, यानी एम यू फॉल हो रहा है जैसे जैसे कंजम्पशन इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पर हम सिंपली किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे कि कंज्यूमर मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे है? फर्स्ट हम देखेंगे कि जहाँ पर एम यू सेम है यानी twelve and twelve. Second condition, M U must fall as the consumption increases, right. So यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन में इस तरीके से आ सकता है, यहाँ पर तो एक ही नंबर है जो सेम है ट्वेल्व ट्वेल्व। हो सकता है आपके पास क्वेश्चन में दो नंबर हो, जैसे यहाँ पर ये है फाइव एंड फाइव, तो क्या यहाँ पर भी कंज्यूमर मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन पे हो सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले हमें मार्जिनल यूटिलिटी नहीं दी है, यहाँ पर एम यू फॉल नहीं हो रहा, एम यू खाली फॉल हो रहा है at M commodity X and commodity Y, commodity X of three units and commodity Y of two units. So यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग, इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर ये प्रूव होता है he will purchase three units of X and two units of Y.